तो ये देखिए, ये है Mango Shake. तो आप सभी को दिख रहा होगा ये Mango Shake है, पर ये Mango Shake बिल्कुल मैंने नए तरीके से बनाया है और बिल्कुल थिक दिख रहा होगा आप सभी को, बहुत ही टेस्टी और क्रीमी टेक्सचर में और बिल्कुल यूनिक तरीके से मैंने ये बनाया है। तो आप सभी का मेरे चैनल में मोस्ट welcome है। तो ये मैं आज लेके आई हूँ Mango Shake की रेसिपी। तो ये Mango Shake है, ऐसे तो सभी को बनाना आता है, पर मैं कुछ इसमें ऐसा यूनिक करने वाली हूँ कि आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। और आप सभी जैसे मार्केट में पी के आते हो Mango Shake, वैसा ही टेक्सचर, वैसा ही इसमें क्रीमी टेक्सचर आने वाला है और बिल्कुल यूनिक तरीके से मैंने बनाया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा, जब भी आपको ये वीडियो समझ में आएगा कि ये मैंने किस तरह से Mango Shake बनाया है। तो सबसे पहले मैंने नॉन स्टिक पैन ले लिया है और उसमें मैंने आधा गिलास दूध लिया है, ज़्यादा दूध नहीं लिया है, आधा गिलास ही दूध लिया है। और मैं अब क्या करने वाली हूँ, ये गरम कर दूँगी। ये गरम करने के लिए मैंने रख दिया है। और इधर देखिए, ये लिया है मैंने कस्टर्ड पाउडर वेलेना फ्लेवर का। तो आप सोच रहे होंगे कस्टर्ड पाउडर का क्या करेंगे जूस में, तो हाँ, ये एक यूनिक है कि आप पहली बार ये देख रहे होंगे कि जूस में भी कोई कस्टर्ड पाउडर डालता है और इस तरह से बनाता है। तो देखिए मेरा वीडियो इसकी मत करिएगा, जब भी आपको समझ में आएगा। तो ये मैंने थोड़ा सा दूध लिया है और उसमें मैंने एक चम्मच ही डाला है कस्टर्ड पाउडर, ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो Mango Shake का कम फ्लेवर आएगा और कस्टर्ड का ज़्यादा आ जाएगा। तो इसमें मैंने एक ही चम्मच डाला और मैंने अच्छे से मिला लिया है कस्टर्ड को अलग से। अब ये देखिए, ये दूध है मेरा गर्म होने लग गया है, गर्म हो गया है। तो इसमें मैं डालने वाली हूँ, ये मैंने जो कस्टर्ड पाउडर दूध में मिलाया है इसको मैं डालूँगी। तो कस्टर्ड पाउडर है जो इसका फ्लेवर यकीन मानिए बहुत ही अच्छा आता है Mango Shake में। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं बता रही हूँ ना, उसके अकॉर्डिंग बना के देखिएगा। आप मेरे वीडियो को thanks बोल के जाओगे कि आपने बताया है Tanvi जी। तो मैंने ये बात बनाया है, बहुत ही टेस्टी बना, आप भी ज़रूर बना के देखिएगा इस तरीके से। तो ये जो कस्टर्ड इसमें डाला है तो दूध में थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, एक साथ मत डालिएगा। तो ये देखिए डालते ही ये थिकनेस में होने लगा है। तो ये अब बिल्कुल गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रख रखी, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा स्लो। तो अब मैं इसको चलाती जा रही हूँ लगातार और मैंने पूरा कस्टर्ड पाउडर डाल दिया और ये थिक होने लग गया है। अभी इसको हमें पकाना है कस्टर्ड को। तो ये देखिए पकने लगा है और ये इसमें बबल से आने लगे हैं, बिल्कुल अच्छे से पक जाना चाहिए, उसके बाद में ही हमें इसको निकालना है। तो ये बिल्कुल पक चुका है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। हमारा कस्टर्ड भी अच्छे से पक चुका है, कच्चापन नहीं रहा है इसमें। तो अब मैं इसको गैस के फ्लेम को बंद कर दूंगी और इसको जैसे रूम टेम्परेचर आने के बाद में इसको फ्रिज में रख देंगे तो ठंडा हो, हो जाएगा। तो फ्रिज में रख देना है। तो आगे का प्रोसेस हमें क्या करना है, तो देखिए मैंने एक आम लिया है, ज़्यादा आम नहीं लेना है, एक ही आम लेना है।
तो एक आम लिया है, उससे मैं ये बहुत ही टेस्टी सा Mango Shake बनाने वाली हूँ। तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको इसके छिलके को पिल अप और कर लेंगे, मतलब छिलके को उतार लेंगे। तो आप चाहो तो इसको स्लाइस करके भी इसके अंदर की जो गीदा होता है उसको निकाल लीजिए प्लप को। मैं इसका छिलका उतारूँगी इससे। तो इसका छिलके को निकाल लेना है और उसके बाद में इसका हम जूस बनाएंगे। तो ये देखिए इसका छिलके को हम निकाल रहे हैं। तो ये पूरा छिलका मैंने निकाल लिया इसका। अब मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर कटिंग करेंगे, जैसे क्यूब्स शेप में आ जाए पूरे, जो हम मैंगो का पल्प निकालेंगे क्यूब शेप में आए, तो इसलिए मैं इसको कटिंग कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा लगता है, इसके जो हम निकालेंगे, जो इसका पल्प निकालेंगे बहुत ही अच्छा सा लगता है। तो ये देखिए पूरा गीदा निकल जाएगा। और ये मैं एक ही मैंगो का बना रही हूँ, ज़्यादा का नहीं बना रही हूँ। और इसका करीबन चार से पाँच गिलास लगभग बन जाएगा और बिल्कुल थिक बनेगा, ऐसे पतला नहीं बनेगा, बिल्कुल थिक बनेगा। इस तरीके से बनाइएगा। तो ये देखिए मैं पूरे की स्लाइस कर लूँगी, इस तरह से स्लाइस काट लेनी है। तो ये देखिए मैंने प्लेट में पूरी निकाल लिया है, इसका पल्प निकाल लिया है। अब मैं क्या करूँगी, ये देखिए ये भगोना लिया है, भगोने में हम डाल देंगे इस मैंगो को, पूरे जो पल्प को डाल देना है। और आप देखिए ये मैंने जो बनाया था कस्टर्ड पाउडर का, तो इसको मैं पूरे को डाल दूँगी। मैंने फ्रिज में रख दिया था तो इस तरह से जम गया है, तो इसको पूरे को डाल देना है। इतना ही मैंने बनाया था, एक बार में ही यूज लेना है। ये डाल दिया है मैंने। अब हमें क्या करना है, आइस क्यूब डाल देंगे। आइस क्यूब से इसमें जो क्रीमी टेक्सचर आएगा वो ठंडा ठंडा बहुत ही अच्छा जो Mango Shake लगेगा इसलिए। अब इसमें हम डालने वाले हैं चीनी। तो चीनी इसमें करीबन मैं तीन चम्मच डालूंगी। आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कितना आपको मीठा पसंद है। और ऐसे भी मैंगो बहुत ही मीठा था ये वाला, तो अपना मैंगो कैसा है, मीठा है खट्टा, उसके अकॉर्डिंग देख के डालिएगा। तो ये बहुत ही मीठा था, उसके अकॉर्डिंग देख के डाला है। और ये मैंने इसमें डाल दिया है दूध, एक गिलास दूध डाल दिया है। और मैं ये हैंड ब्लेंडर से बना रही हूँ, आप चाहो तो ग्राइंडर जार से बना लीजिएगा। हैंड ब्लेंडर है मेरे पास तो इससे बहुत ही अच्छा से बन जाता है। तो मैंने कई बार बताया है कि हैंड ब्लेंडर ये बहुत ही अच्छी कंपनी का भी है और मैं कोई प्रचार नहीं कर रही हूँ, मैं बता रही हूँ। और ये जैसे आप इसका वीडियो देखना चाहो तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। और अब मैं ये अच्छे से मैंने जैसे ब्लेंड कर लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है। और इसको मैं चलाती जा रही हूँ। इसको चला रहे हैं तो बिल्कुल स्मूथ सा और क्रीमी टेक्सचर हो जाएगा बिल्कुल इसका, जब तक हम चलाएंगे। तो देखिए बिल्कुल बन चुका है। तो ये बिल्कुल थिक सा क्रीमी सा हमारा Mango Shake बन के रेडी हो गया है। तो मैं दो गिलास ले रही हूँ, ऐसे तो हमारे ज़्यादा बनाया मैं, पर दो गिलास में सर्व करके दिखाऊँगी आपको। तो मैंने दो गिलास लिए हैं।
तो इसमें हम डाल देंगे इस जूस को। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है दिखने में कि जैसे हम डाल रहे हैं इसमें ही कितना अच्छा क्रीमी टेक्सचर सा इसका दिखाई दे रहा है। बहुत ही थिक सा और बहुत ही टेस्टी क्रीमी सा ये जूस बना था। तो अब मैं इसमें क्या करूँगी, ये मैंगो की स्लाइस है, छोटे छोटे क्यूब्स मैंने डाले हैं इसमें। तो ये देखने में भी अच्छे लगता है और खाने में तो मुंह में आएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। जैसे मार्केट में हम खाते हैं ना वैसा ही टेस्ट आएगा। और फिर इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ड्राई फ्रूट जैसे बादाम, पिस्ता, काजू, जो आपके पास ड्राई फ्रूट हो डाल दीजिए। चेरीज हो तो चेरी डाल दीजिए। ये सभी मैंने डाल दिए हैं। तो ये जूस बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye friend.